सभी को ट्रिक सेंटर की ओर से नमस्कार। चलिए हम अगला पार्ट लेकर चलते हैं, ग्यारहवां पार्ट। पीछे हम दस वीडियो बना चुके हैं स्पीडी का, और दूसरे टॉपिक से भी हम बहुत सारे वीडियो जीके के बना चुके हैं, जो नहीं देखें प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। ग्यारहवां पार्ट हम लेके चलते हैं जो आपके एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण है। कोई भी डिपार्टमेंट का कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, सारे के लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए आप ध्यान से देखेंगे। और सौ परसेंट इसमें सिर्फ साइंस का सवाल दिया गया है, इसलिए साइंस याद करना बहुत ज़रूरी है। चलते हैं, आपको याद करवाते हैं। पहला है कि जब किसी वस्तु को चंद्रमा पर से पृथ्वी पर स्थानांतरित किया जाता है तो उसका भार बढ़ जाता है। यानी कहने का मतलब जब चांद पर से पृथ्वी पर किसी वस्तु को लाते हैं, अगर चंद्रमा पर कोई वस्तु है उसको पृथ्वी पर हम लाते हैं तो उसका भार बढ़ जाएगा। तो जैसे है कि चांद पर, यहाँ पर चांद है, चांद पर किसी वस्तु का भार छः किलो है तो यहाँ पर हो जाएगा छत्तीस किलो, छः गुना बढ़ता है। चांद पर जितना भार होगा, अगर एक किलो है चांद पर भार है तो पृथ्वी पर हम लाएंगे तो छः किलो हो जाएगा, छः गुना होता है, याद रखना है। अगर यहाँ दो किलो है तो यहाँ बारह किलो हो जाएगा, कितना हो जाएगा, बारह किलो बढ़ जाएगा। लेकिन जब पृथ्वी पर से हम चंद्रमा पर ले जाते हैं, अगर यहाँ पर छः किलो भार वाला है कोई वस्तु पृथ्वी पर और चंद्रमा पर हम ले जाते हैं तो एक केजी का हो जाएगा। यानी एक बटा छः होता है, पृथ्वी पर जितना भार होता है उसका एक बटा छः चंद्रमा पर होता है, और चंद्रमा पर जितना भार होता है उसका छः गुना पृथ्वी पर हो जाता है। इस चीज़ को याद रखना है। तो आपको बोला जा रहा है कि चंद्रमा पर से पृथ्वी पर हमको लाना है तो भार तो बढ़ेगा, भार बढ़ जाएगा, और पृथ्वी पर से हम चंद्रमा पर ले जाएंगे तो भार क्या होगा, घट जाएगा। इस चीज़ को याद रखना है। अगला सवाल आपका है कि जी का मान क्या होता है, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति केजी स्क्वायर। जी का मान क्या होगा, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति KG square, newton metre square प्रति केजी स्क्वायर, इसको याद रखना, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति केजी स्क्वायर। अगला हम बढ़ते हैं, एक वस्तु का वजन सबसे अधिक कहाँ होता है? कोई भी वस्तु है आपका सबसे अधिक वजन कहाँ पर होगा, ध्रुव पर होगा, ध्रुव पर होगा, इसको याद रखना है। ध्रुव पर किसी भी वस्तु का वजन सबसे ज़्यादा होता है। अगला लेके चलते हैं, एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में अनुवांशिकीय अनुवांशिक स्थानांतरण पूरा किया जाता है। इसका कहना ये गलत प्रिंट हो चुका है, यानी एक पीढ़ी का बीमारी दूसरे पीढ़ी में, जैसे आपके दादा को है कोई बीमारी तो आपके पिताजी को हो सकता है, और आपके पिताजी को कोई बीमारी है तो आपको हो सकता है। तो यानी कहने का मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी कैसे ये चलते रहता है, किसके कारण, डीएनए के कारण। किसके कारण, डीएनए। डीएनए के कारण आपके शरीर में पीढ़ी दर पीढ़ी कोई भी बीमारी चलते रहता है, याद रखना डीएनए के कारण। अगला बढ़ते हैं, उच्च तापमान किसके द्वारा मापा जाता है? पायरोमीटर। उच्च तापमान किसके द्वारा मापा जाएगा? पायरोमीटर। पायरोमीटर से उच्च तापमान मापा जाता है, इसको याद रखना है, पायरोमीटर से उच्च तापमान मापते हैं। अगला है कि गतिमान वस्तु में कौन सी ऊर्जा होती है? गतिज ऊर्जा होती है। गतिमान वस्तु में कौन सी ऊर्जा होगी? गतिज ऊर्जा, इसको याद रखना है। गतिज ऊर्जा, इसको याद रखेंगे। अगला हम लेके चलते हैं। अगला सवाल है आपका कि सबसे कठोर धातु क्या होता है? प्लेटिनियम। प्लेटिनियम सबसे कठोर धातु होता है, सबसे कठोर धातु प्लेटिनियम होता है, इसको याद रखना है। आगे हम चलते हैं कि दूर की वस्तु देखने के लिए किस उपकरण का हम प्रयोग करते हैं? दूरबीन। दूरबीन, इसी का नाम दूसरा है बाइनोक्लोरन, इसको याद रखना है। दूसरा नाम भी याद रख लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे दूरबीन हम बोल सकते हैं इसको, दूसरा नाम भी याद रख सकते हैं आप। दूसरा नाम है बाइनोकुलर। बाइनोकुलर आप बोल सकते हैं, बाइनोक्यूलर कुलर जो बोलिए कोई दिक्कत नहीं, याद रखने का चाहिए, याद रख सकते हैं। अगला हम बढ़ते हैं, वायुमंडलीय दाब मापने के लिए किस उपकरण का हम प्रयोग करते हैं? बायरोमीटर। वायुमंडलीय दाब मापने के लिए बायरोमीटर का हम प्रयोग करते हैं, इसको याद रखना है। बायरोमीटर, वायुमंडलीय दाब, वायुमंडलीय दाब बायरोमीटर होता है। अगला चलते हैं, जल का आयतन सबसे कम होता है चार डिग्री सेल्सियस पर। फोर डिग्री सेल्सियस पर जल का आयतन सबसे कम होता है, चार डिग्री सेल्सियस पर। फोर डिग्री सेल्सियस पर जल का आयतन सबसे कम होगा, इसको याद रखना। आगे हम चलते हैं, न्यूटन की गति का कौन सा नियम जड़त्व की व्याख्या करता है? जड़त्व की व्याख्या न्यूटन की प्रथम गति नियम। जड़त्व की व्याख्या या बल की परिभाषा प्रथम गति नियम से होता है, और बल का व्यंजन न्यूटन के द्वितीय गति नियम से मिलता है। पहला गति नियम से फिर से हम बोल देते हैं बल की परिभाषा, जड़त्व का नियम, और दूसरा से बल का व्यंजन का प्राप्त होता है, एफ बराबर एम ए। अगला है अल्फांसो क्या है? अल्फांसो एक आम का प्रकार है। आम के प्रकार को हम अल्फांसो बोलते हैं। अल्फांसो एक आम का प्रकार है। अगला है गति के नियमों की खोज किसने किया था? न्यूटन ने किया था। गति के खोज के खोज का प्रतिपादन किसने किया था? न्यूटन ने किया था। न्यूटन ने गति के नियमों की खोज किया था। गति न्यूटन के प्रथम गति नियम, द्वितीय गति नियम, तृतीय गति नियम पढ़ते हैं ना, तो न्यूटन ने गति के नियमों का खोज किया था। सबसे हल्की धातु लिथियम होता है। सबसे हल्की धातु कौन होता है? लिथियम। सबसे हल्की धातु को आप याद रख सकते हैं लिथियम। एक बार फिर से ऊपर से लेके चलते हैं, आपको फिर से एक बार याद दिलाते हैं, उसके फिर आगे बढ़ेंगे। पहला नंबर सवाल है कि जब किसी वस्तु को चंद्रमा पर से पृथ्वी पर लाया जाता है उसका भार बढ़ जाएगा। चंद्रमा पर से पृथ्वी पर लाते हैं भार बढ़ेगा, और पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाते हैं भार घटेगा। और जी का मान न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति केजी स्क्वायर, जी का मान हो गया। सबसे ज़्यादा वजन कहाँ होगा? ध्रुव पर होगा। एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक कोई भी बीमारी को लेकर जाता है डीएनए। डीएनए एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक बीमारी को ले जाता है डीएनए, इसको याद रखना। अगला सवाल है कि उच्च ताप मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? पायरोमीटर। पायरोमीटर का हम प्रयोग करते हैं उच्च ताप। गतिमान वस्तु में कौन सी ऊर्जा होता है? गतिज ऊर्जा होती है। गतिमान वस्तु में गतिज ऊर्जा होती है, इसको याद रखना। अगला सवाल हम चलते हैं अगला सवाल आपका है कि सबसे कठोर धातु प्लेटिनियम होता है, सबसे कठोर धातु प्लेटिनियम। दूर की वस्तु को देखने के लिए किस उपकरण का प्रयोग हम करते हैं? दूरबीन, दूरबीन का प्रयोग करते हैं, इसको याद रखना है। अगला सवाल है, अगला सवाल हम याद करवाते हैं, अगला सवाल लेके चलते हैं। अगला सवाल है कि वायुमंडलीय दाब मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग हम करते हैं? वायुमंडलीय दाब मापने के लिए बैरोमीटर का हम प्रयोग करते हैं, वायुमंडलीय दाब बैरोमीटर का हम प्रयोग करते हैं, इसको याद रखना है। अगला सवाल है कि जल का आयतन सबसे, जल का आयतन सबसे कम कहाँ होता है? 4 डिग्री सेल्सियस पर होता है। अगला सवाल है आपका कि अल्फांसो न्यूटन की गति का कौन सा नियम जड़त्व की परिभाषा देता है, यानी जड़त्व की व्याख्या करता है? यह आपका प्रथम गति नियम है। प्रथम गति नियम को न्यूटन का हम पर जड़त्व का नियम होता है और बल की परिभाषा भी मिलता है। अल्फांसो आम का एक प्रकार है, इसको याद रखना, अल्फांसो आम का प्रकार है। गति के नियमों की खोज किसने किया था? न्यूटन ने किया था। सबसे हल्का धातु कौन होता है? लिथियम होता है। अगला सवाल हम लेके चलते हैं, छोटे बच्चों में ऐंठन और मरोड़न होने का कारण होता है vitamin B six. B six के कारण बच्चों में ऐंठन और मरोड़न का होता है कारण। कोई बच्चा टेढ़ापन हो जाता है, उसका वजह होता है कि बी सिक्स, बी सिक्स के कारण ऐसा होता है। इंसुलिन बहता है पेंक्रियाज में, पेंक्रियाज में इंसुलिन बहता है, इसको पेंक्रियाज को याद रखना है। इंसुलिन स्रावित भी होता है, इसे भी बोल सकते हैं, इंसुलिन स्रावित होता है पेंक्रियाज में, इसको याद रखना है पेंक्रियाज को। अगला सवाल है, सबसे पहले प्रयोगशाला में बनाया गया था यूरिया। सबसे ज़्यादा, सबसे पहले प्रयोगशाला में कौन कार्बनिक यौगिक बनाया गया था? यूरिया। यूरिया सबसे ज़्यादा सबसे पहले बनाया गया था, इसको याद रखना है। अगला सवाल है कि ग्रह के चारों ओर घूमती है, इसका कारण क्या है? सूर्य के चारों ओर ग्रह घूमती है, इसका वजह होता है कि गुरुत्वाकर्षण। गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वो गिरता नहीं है, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण चारों तरफ वो घूमते रहता है, वो गिरता नहीं है, याद रखना है। अगला सवाल है, लेड भंडारित बैटरी में कौन सा अम्ल होता है? यानी बैटरी होता है उसमें कौन सा अम्ल पाया जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल, H two S O four, sulphuric अम्ल पाया जाता है, इसको याद रखना। अगला सवाल है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाश ऊर्जा रूपांतरित होता है उष्मा ऊर्जा में। प्रकाश ऊर्जा उष्मा ऊर्जा में रूपांतरित होता है, इसको याद रखना। उष्मा ऊर्जा उष्मा ऊर्जा में रूपांतरित होता है, इसको याद रखना है। अगला सवाल है, कोण का इकाई क्या होता है? रेडियन। कोण का इकाई क्या होता है? ये कोण होगा, ऐसे होगा। कोण का इकाई क्या होगा? रेडियन। तो कुछ मिसप्रिंट हो जाता है, उससे कोई दिक्कत नहीं, आपको याद रखना है कोण का इकाई क्या होता है? रेडियन। अगला सवाल लेके चलते हैं। अगला सवाल आपका है, क्रायोजेनिक इंजन का प्रयोग किसमें होता है? रॉकेट प्रौद्योगिकी में। रॉकेट प्रौद्योगिकी में क्रायो, क्रायोजेनिक इंजन का प्रयोग होता है रॉकेट प्रौद्योगिकी, इसको याद रखना है। अगला सवाल आपका है पानी में पृष्ठ तनाव होता है अणुओं के बीच कोहेसिव बल, अणुओं के बीच कोहेसिव बल के कारण पृष्ठ तनाव होता है। पृष्ठ तनाव, पानी में पृष्ठ तनाव होता है, इसका वजह होता है कोहेसिव बल के कारण, कोहेसिव बल। दालों किसका अच्छा स्रोत है? दाल में प्रोटीन सबसे ज़्यादा पाया जाता है, इसको याद रखना है, दालों में प्रोटीन होता है। यकृत द्वारा स्रावित पित्त रस कहाँ संचित होता है? पित्ताशय में। यकृत द्वारा स्रावित पित्त रस कहाँ संचित होता है? पित्ताशय में होता है, इसको याद रखना, पित्ताशय को, पित्ताशय में संचित होता है। अगला सवाल है, प्रस्वेदन शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है। प्रस्वेदन शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है, इसको याद रखना, प्रस्वेदन। अगला है, वाहनों के पीछे का दृश्य देखने के लिए कौन सा दर्पण का प्रयोग हम करते हैं? आप गाड़ी चलाते हैं और जो आईना लगा रहता है, जो दर्पण लगा रहता है, पीछे का फोटो यहाँ आता है, उस वह कौन सा दर्पण होता है? उत्तल लेंस होता है, उत्तल दर्पण होता है, उत्तल दर्पण होता है, लेंस नहीं होता, उत्तल दर्पण होता है। यानी पीछे का जो हम देखते हैं दृश्य उत्तल लेंस, उत्तल दर्पण होता है। नींबू और संतरा में कौन सा अम्ल पाया जाता है? साइट्रिक अम्ल। नींबू और संतरा खट्टा चीज में साइट्रिक अम्ल पाया जाता है, इसको याद रखना है, साइट्रिक अम्ल। अगला सवाल लेके चलते हैं, एक साधारण घड़ी गर्मी में सुस्त हो जाता है क्योंकि पेंडुलम की लंबाई बढ़ जाती है। क्योंकि पेंडुलम की लंबाई बढ़ने के कारण घड़ी सुस्त हो जाता है और जिसके कारण दिन बड़ा हो जाता है। आपको लगता है कि दिन गर्मी के दिनों में बहुत दिन बड़ा हो जाता है, इसका वजह होता है कि उसका पेंडुलम की लंबाई बढ़ जाता है। अगला सवाल है, एक जूल बराबर होता है दस पर पावर सात अर्ग, ten to the power seven अर्ग होता है एक जूल बराबर ten to the power seven अर्ग, ten to the power seven अर्ग बोलते हैं एक जूल बराबर। अगला सवाल आपका है कि सभी रेफ्रिजरेटर में फ्रीजर सिर पर होता है। फ्रीजर जो होता है, जो ठंडा करता है, ऊपर पर होता है। रेफ्रिजरेटर यानी फ्रिज जो होता है उसमें फ्रीजर देखते होंगे कि ऊपर पर होता है, ऊपर पर होता है। क्यों होता है? क्योंकि यहाँ यदि ठंडा होगा तो इसके द्वारा नीचे वाला भी जितने भी होगा सारा चीज़ ठंडा हो जाएगा, तो इसका वजह होता है कि ऊपर पर हम दे देते हैं। तो यहाँ लिखा हुआ संवहन धाराओं द्वारा अंदर के पूरे को ठंडा कर सके, यानी जितना भी सामान है सारे को ठंडा कर सकता है। रेशम कीट किसका पालन है? सेरिकल्चर। रेशम कीट सेरिकल्चर। ध्वनि तरंग है आंशिक और लंबवत, आंशिक लंबवत और आंशिक तिर्यक, दोनों लंबवत भी चलता है और तिर्यक भी चलता है। ध्वनि तरंग लंबवत भी होता है और तिर्यक भी होता है, इसको याद रखना है। किसका उपयोग ऊंचाई मापने के लिए होता है? ऑल्टीमीटर। ऑल्टीमीटर का प्रयोग ऊंचाई मापने के लिए होता है, इसको याद रखना। ऊंचाई मापने के लिए ऑल्टीमीटर का प्रयोग हम करते हैं। एक बार ऊपर से फटाफट हम आते हैं, ध्यान से सुनेंगे, उसके बाद हो जाएगा, खला खत्म हो जाएगा, समझ में आ जाएगा।
पहला सवाल है कि जब किसी वस्तु को चंद्रमा पर से पृथ्वी पर लाते हैं तो उसका भार बढ़ जाता है। जी का मान न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति केजी स्क्वायर। एक वस्तु का वजन सबसे अधिक कहाँ होगा? ध्रुव पर होगा। अगला सवाल है आपका कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में अनुवांशिक के डीएनए द्वारा जाता है, डीएनए द्वारा एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में। उच्च तापमान किसके द्वारा मापा जाता है? पायरोमीटर। गतिमान वस्तु में गतिज ऊर्जा होता है, गतिमान वस्तु में गतिज ऊर्जा होता है, इसको याद रखना है। अगला सवाल है सबसे कठोर धातु प्लेटिनियम होता है। दूर की वस्तु को देखने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? दूरबीन का प्रयोग करते हैं। वायुमंडलीय दाब मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? बैरोमीटर का। जल का आयतन सबसे कम होता है फोर डिग्री सेल्सियस पर होता है, फोर डिग्री सेल्सियस पर। न्यूटन की गति का कौन सा नियम जड़त्व का परिभाषा देता है, यानी जड़त्व की व्याख्या करता है? प्रथम नियम। अल्फांसो आम है। गति के नियम की खोज किसने किया था? न्यूटन ने किया था। सबसे हल्का धातु लिथियम होता है। अगला सवाल है आपका कि छोटे बच्चों में ऐंठन या मरोड़न बी सिक्स के कारण होता है, बी सिक्स के कारण होता है। इंसुलिन बहता है पेंक्रियाज में। सबसे पहले प्रयोगशाला में यूरिया बनाया गया। ग्रह चारों ओर घूमता है, इसका वजह होता है गुरुत्वाकर्षण। अगला सवाल है आपका कि लेड भंडार भंडारित बैटरी में H two S O four sulphuric अम्ल होता है, सल्फ्यूरिक अम्ल को याद रखना। प्रकाश संश्लेषण में ऊष्मा ऊर्जा, प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाश ऊर्जा रूपांतरित होता है ऊष्मा ऊर्जा में। कौन इकाई, कौन का इकाई रेडियन है, इसको याद रखना है। अगला सवाल है आपका कि क्रायोजेनिक ईंधन में इंजन का प्रयोग किसमें होता है? रॉकेट प्रौद्योगिकी में। पानी का पृष्ठ तनाव तनाव होता है अणुओं के बीच कोहेसिव बल के कारण। दालों में प्रोटीन होता है, दाल में प्रोटीन होता है। यकृत द्वारा स्रावित पित्त कहाँ होता है? पित्ताशय में, पित्ताशय में होता है, बहता है। प्रस्वेदन शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है। वाहनों के पीछे के दृश्य को देखने के लिए उत्तल दर्पण का हम प्रयोग करते हैं। नींबू और संतरा में साइट्रिक अम्ल होता है। अगला सवाल है, लास्ट सवाल आपका है कि एक साधारण घड़ी में गर्मियों, गर्मी में सुस्त चलना शुरू हो जाता है, इसका वजह होता है पेंडुलम की लंबाई बढ़ जाता है, पेंडुलम की लंबाई बढ़ जाता है। एक जूल बराबर ten to to the power seven erg होता है। रेफ्रिजरेटर में फ्रीजर सिर्फ रखता है, इसका कारण है संवहन धाराओं द्वारा अंदर के पूरे भाग को ठंडा रखने में सहायता होता है। अगला सवाल है कि रेशम कीट सेरिकल्चर ध्वनि तरंग होता है, आंशिक लंबवत और आंशिक तिर्यक दोनों होता है, लंबवत और तिर्यक दोनों होता है। किसका उपयोग ऊंचाई मापने के लिए? ऑल्टीमीटर। और ये trick Centre Sultanganj की तरफ से प्रसारित किया गया था और जिसका मोबाइल नंबर है seven four eight eight one one six six five four या eight zero eight three one seven nine seven five eight और जिनके डायरेक्टर है नीरज कुमार। तो जिसको ऑफलाइन क्लास करना है तो जब क्लास खुलेगी तो आप आके आप संपर्क करते हैं, कर सकते हैं। और जो नए स्टूडेंट है पहले दिन आए हुए हैं इस चैनल पर, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और एक दूसरे में शेयर कीजिए। और कल नए वीडियो के साथ फिर उपस्थित होते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।